बांदा जिला के बरोखर बुजर्ग गाउं के निवासी महिस्वरी दिन यादब का पूरा परिवार बीमार है उनकी पत्नी टीवी, दमा और गुर्दे में पानी बढ़ने की बीमारियों से ग्रसित है महिस्वरी दिन खुद दमा और बहरेपन की बीमारी से चकड़ा है उनके बड़े लड़के रती राम को कैंसर है दूसरे लड़के प्रेम चंद को दमा और तीसरा लड़का राम सिंग लांग है बची दो बहुएं, साथ बच्चों की देख रेक करती हैं कोई कमाने और व्यवस्था करने को नहीं बचा जिले की स्वास्त व्यवस्था थप और इलाज की कोई सुधा नहीं ऐसे में निरास और हतास होकर महिस्वरी यादब ने इपांदा के डियम के पास जाकर 29 जुन को इक्षा मिर्द्यु की मांगी कितना इलाज में खर्च हो गया अभी तक है दिर्फपन दो लाक्ट तर खर्च हो गया अभी आप कहां से आ रहे हैं हम अभी पांदा हास्पीचल से आ रहे हैं आप अपर तैसे आप पहुंशें दियम कि यह भाई थे स्नाने लाक्टर मुझे जब असास फीटल है जब दाक्टर मुझे कंपोर्टर ने देखा डाक्टर तो मेरे खास जिया रात में बतु चला दिया था आप अपने भाई के साथ जिलास बतालने थे जी वहाँ पर कैसे हुआ तो रहा था और अब हुआ से उन्होंने कहा कि अधी इनका अच्छे से इलाज करवाना चाहते हैं तो कहीं ले जाओ तो हमने वहां से रिफर बनुआ कि अब भाई साथ कोनी वही लखना उले जाएंगे मता यह कब से आप इसे प्लांगे मैं तो वही मुझे याद नहीं लेकिन मेरे माता पीता बताते हैं कि कर वही लगो मेरी एज रही होगी तो बीम साब के पास गये थे दो हां से कुछ सहयूग मिला कि इलाज दे दिया हूंगों आवास रहने के लिए दे दिया टैक भी ने टेनों बच्तों के लिए पढ़ाई भी मुझे तो अब बोल रहते जैसे अब भी बोल रहते हैं कि अवास के लिए भी और ने तो मिला है या भी कहा बहरे में हुंदी अभी हमें मिला कुछ भी नहीं हाथ लिए बस परसानी है जिल रहे हैं जाद की जिमार है तो बस रहे हैं परसानी है अब है तो पैसर रुप्या ही नहीं है जंग अहां तो लगा जुके हैं करना ये सब लोग ये तो आप लोगों की बेवस्ता जो पर मिलता है जो हमारी पन्ना में थोड़ा पतीस भीगा जमीन वहीं हमने बेंच डाली बस जहीं किसानी किया इसी में चाहदा ना पैदा हुआ तो इसी से अपना परवादा चाहिए कर लेते हैं जब अगर बीमार हुए तो जा करके प्राइबेट मेडिकलों में ले लेते हैं दो चार खुराग दवा और फिर करते हैं तो अब यहां जो दो कम रहें इतने में रहने के लिए पूरा हो जाता है नहीं होता है तो जीबी जी क्या कर लिए परवा के लिए नहीं तो मकान बनवाने के लिए कहां से आजाए अब इतनी आपस्तियां पारी है तो अब जेठ पूता तो पस्ति को अपनी कावधा हो यह पस्ति के मारे दिमारी ज़ब गुर्दा में पानी बढ़ी चादो मेरे बहुत से एलाज करा है लागाने तब पानी सुखा से रहताब कलमा नहीं रातो कुछ करने लाईं कुछ ना धनने लाईं जिले की अभी आप हाल ठीक नहीं है कि यहां पे जय्दा सरकारी एस्पिताल ही ले लो ओं आपे जो है डाक्टर बहुत एक बार दिन में देखने आजाते हैं और ज्यादा देख भाल नहीं करते हैं और प्राइबेट ले जाओ तो व गई श्मभीर बीमारियों के लिए डॉक्टर सियाफत क्या हैं? गई विश्वाइशान में नहीं है। नीरोलोजी के कोईश्पर्ट नहीं है। नीरोसंजरी के कोईश्पर्ट नहीं है। स्वास्त वेविश्थाबादा की। मैं तो पिछले बर्ते साल से दूजर आ हो हूं यहां की विवस्ता अब दूसरे श़रों से कम सम्पच्छ सार पीछे हैं जो भी यहां पर MRI आइस टके लिए हैं CT से के में एक प्राइवेट सेक्टर में है प्राइवेट सेक्टर में है पतॉल जो है वह सब कि लोगों दवरा चला ही जा रहें है कुछ घिन्ति चुल्ति के चार तीन-चार झारा है और बाकी सारकारी विवस्ता जिसके सहारे यहां पर ते गाखों की जनता है अब बताइए कि हमारे कोई परिवार में कोई कुछ करने वाला तो है नहीं तो इसके शिवा यदि शासन तुछ करते तो ठीक है इसे अच्छा है कि मार्जाना ही अच्छा है